ICSE English Literature paper के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्या होंगे, इसको लेकर मैंने एक वीडियो बनाई है। और ये वीडियो इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाते हैं कि इन वीडियो का मतलब है कि स्टूडेंट को यह जानने का मौका मिलेगा कि आखिर क्वेश्चन बोर्ड एग्जामिनेशन में कैसे आने हैं 2024 में, यह खास करके 2024 के लिए है एनालिटिकल थिंकिंग और क्रिटिकल थिंकिंग वाले क्वेश्चंस को लेकर, एसर्शन एंड रीजन वाले क्वेश्चंस को लेकर। तो मैं आपको यह video as it is present कर दे रहा हूं, जिसको कि CISCE के साथ साथ बहुत सारे टीचरों ने समझाया है और इस बुक से जो इसको लिया है, इसके लिए ओसवाल गुरुकुल पब्लिकेशंस को काफी thanks देना चाहूंगा कि उनके कोलाबोरेशन के बिना यह संभव नहीं हो पाती। तो क्वेश्चंस को हम लोग टू द पॉइंट शुरू करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन से है कि what a special deed of gift. Deed मतलब वसीयत होता है, मतलब कि एक पिता अपने पुत्र के लिए लिख देता है। तो deed of gift does Jessica give to Lorenzo at the end of the play. जब MOV खत्म होता है तो उसमें जेसिका है क्या लोरेंजो को डीड ऑफ गिफ्ट देती है। तो यहां पर आप देखेंगे चार ऑप्शंस हैं, इसमें एक बॉन्ड है, वह बॉन्ड साइन होता है किसके द्वारा, शाइलॉक के द्वारा। कहा जाता है कि तुम क्रिश्चियनिटी सम बदल जाओ क्रिश्चियनिटी में और अपने जितने भी संपत्ति उसमें से हाफ लोरेंजो को दे दो, उसको एयर बना के, उत्तराधिकारी बना के, और यह उसके सभी वेल्थ के लिए होता है। तो यहाँ पर यह उसको मान लेता है। बाकी सारे की news Shylock agree to become Christians, ये भी सही था, और बहुत सारे थे। एंटोनियो के बारे में एक क्वेश्चन है, तो पहला का ऑप्शन बी ही सही होगा। अब एक्ट 3 सीन 2 को जरा सा हम लोग गौर से देख लेते हैं। एक्ट 3 सीन 3 में शाइलॉक रिस्पॉन्ड करता है एंटोनियो को, तो वो क्या कहता है यहां पर है, he gives act of compassion, नहीं ये ऐसा कभी नहीं करता है। He gives Antonio an opportunity to state his case, वो अपने केस को स्टेट करने के लिए ऐसा भी कुछ नहीं करता है। He refuse to let Antonio speak, हाँ यहाँ पर ये बात अच्छी तरह से है कि वो एंटोनियो को एक भी शब्द बोलने नहीं देना चाहता है और ये पूरी बातें कहता है। यहाँ पर शाइलॉक का रिस्पॉन्ड टू एंटोनियो इसी अर्थ में इंपॉर्टेंट हो जाता है। थर्ड जो क्वेश्चन है कि name the young lovers whose lives end tragically, दुखद रूप से, ट्रेजिकली मतलब दुखद रूप से अंत हो गया, जबकि एक मिसअंडरस्टैंडिंग था caused by appearance of a lion, lion के अपीयरेंस के कारण उनका जो लव था ये पूरी तरह से खत्म हो गया। तो इसको लेकर कौन सा ऑप्शंस है, तो यहाँ पर ट्रा-, चौरियस एंड क्रेसिडा का भी नहीं है, डिडो एंड एनियस का भी नहीं है, हाँ हम फायरमस और थिप्से का है, या फायरमस और थिप्से ये अक्सर एक ग्रीक स्टोरी है तो इसमें ये मिलता है, तो आप बी ऑप्शन को सही कर देंगे। फिर यहाँ पर एक क्वेश्चन आ जाता है कि ग्रेशियानो जो कि कहता है, Gratiano we shall never win at the sport and stake down, मतलब कि मुझे हम लोग कभी भी नहीं जीतेंगे एट द स्पोर्ट अगर पूरी तरह से स्वस्थ प्रतिस्पर्धा होगी और स्टेक डाउन और किसी तरह के रिस्क को डाउन कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर वो कहना क्या चाह रहा है, व्हाट डज स्पोर्ट मीन, तो स्पोर्ट का यहाँ पर मतलब है बेट। इसका क्या मतलब है, बेट। द बेट यहाँ पर दिया हुआ है, बेट मतलब जुआ, दांव लगाना। On who will have a wife first, तो कौन मैरिज करेगा यहाँ पर इस अर्थ में है। तो इस कंटेक्स्ट में स्पोर्ट का मतलब बेट ग्रीक मैथोलॉजी पर वर्ड मीनिंग बेस्ड है, इसलिए आप इसके साथ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि लॉन्सलॉट कहता है हमेशा कि I am always plain with you and so now I speak my agitation of the matter. इस मैटर को लेकर मेरा जो एजिटेशन है, उग्र व्यवहार है, ये बताना चाहता हूँ। लॉन्सलॉट बड़ा एंग्री है। क्यों एंग्री है भाई? कि जेसिका कन्वर्टिंग टू क्रिश्चियनिटी, यहाँ पर यह बात नहीं है। पूछा जा रहा है कि एजिटेशन ऑफ द मैटर क्या है, वो ड्रंक भी नहीं है। लोरेंजो और जेसिका के मैरिज की बात नहीं हो रहा है। Jessica being the daughter of a Jew, इसको लेकर लॉन्सलॉट है अक्सर ट्रबल में रहता है और लॉन्सलॉट अपना फ्रस्ट्रेशन या यूं कह लीजिए कि वो अपनी उलझन को स्पष्ट रूप से यहाँ पर व्यक्त कर पा रहा है, वो उसको समझा पा रहा है कि इसी तरह से वो प्रॉब्लम उसको फेस हो रही है। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स है, what was Portia response to Nerissa when she ask of Bassanio and Gratiano shall they see us, से अस, हम लोगों को देखेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर जो पोर्सिया का रिस्पॉन्स है वो काफी स्पष्ट हो जाता है। और याद रखना है कि पोर्सिया के पोर्सिया क्या कहती है, तो कहती है no we will stay hidden, चूंकि वो डिस्गाइज है यंग लॉयर बाल्थेजार और उसके ड्रेस के रूप में, तो यहाँ पर यस वी विल, ये भी नहीं कहती है कि मैं हम लोगों को देख लेंगे चूंकि वो हम लोगों का इंस्पिरेशन है, लेकिन वह कहती है कि yes but we will dress like a man. जब हम लोग यंग लॉयर बाल्थेजार और उसके हेल्पर के रूप में तुम चलोगे तो वो हम लोगों को न जान पाएंगे। तो इस तरह का एक क्लेवर रिस्पॉन्स है। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देख लीजिए, कितने स्किलफुली ये क्वेश्चंस बताया जाता है कि यहाँ पर कहा जा रहा है what made Jessica Jesse Owens one of the best remembered athlete of the world. याद कीजिए हिटलर का टाइम है, बर्लिन ओलंपिक है 1936, और उस समय की बात हो रही है जब जैसे ओवेंस है एंड लूज लॉन्ग के बीच का जो वो कंपटीशन है, तो यहाँ पर वो क्या कहना चाहता, क्यों उसको एथलीट बेस्ट कहा गया, क्योंकि उसने काफी रिमार्केबल अचीवमेंट हासिल किया। वो चार गोल्ड मेडल भी जीता था। यह 1936 का ओलंपिक है, बर्लिन ओलंपिक है। उस समय जर्मनी की राजधानी बर्लिन थी जिस पर हिटलर का शासन था। तो आप ऑप्शन ए को ब्लाइंडली टिक कर देंगे और इसी के साथ यह ध्यान रखेंगे कि आपके आंसर है टू द पॉइंट भी होने चाहिए। फिर लिटिल मैच गर्ल या little girl imagine the goose hopping, जब वो लड़की है बैठी हुई है बाहर मैच स्टिक को लेकर बहुत ज्यादा ठंड लग रही है, तो गूज हॉपिंग की बात वो करती है लड़की, और वो कहती है कि फ्रॉम द डिश, और देख रही है खिड़की से कि वो बहुत अच्छे अच्छे डिश बने हैं, वेडिंग अक्रॉस द फ्लोर और वेडल्ड अक्रॉस द फ्लोर, और पूरे फ्लोर पर वो कार्विंग सब तरह के डेकोरेशन है, नाइफ्स है, फॉर्क है, और in in its back waddled straight up to the poor child. This happened when, तो ऐसा क्यों होता है कि जब वो मैच स्टिक को लिट करती है फर्स्ट टाइम यह भी नहीं है, फिर मैच स्टिक को थर्ड टाइम यह भी नहीं है, लेकिन जैसे ही हम देखते हैं कि she struck a match stick second time, तो वो पूरा वो दृश्य देखती है कि चारों ओर रूम भरे हुए हैं और ये फॉर्क भी रखे हुए हैं और पूरा जो डेकोरेशन की बात जिक्र की गई कि नाइफ है, फॉर्क है और वहां पर गूज है, हॉपिंग कर रहा है। तो इस तरह से उसे एक काइंड ऑफ डिलाइट महसूस होता है और वो एक तरह से कह लीजिए कि डिलाइटेड महसूस कर रही है। वो मतलब मैच स्टिक जो दूसरी बार जलाती है उसी समय ऐसा होता है। अब देख लीजिए choose the option of list of sequence में आपको ऑप्शन सही सही बताने हैं यहाँ पर। और देख लीजिए Maggie had now become a precious burden, Maggie एक प्रीशियस बर्डन बन गई। Joey decided to take Maggie Maggie off. हमको लगता है कि जोई ने सबसे पहले अडॉप्टेशन के लिए लाया, जब सबको इसको छोड़ के भाग गए, बड़े भाई को ले लिया, छोटे भाई को ले लिया, तो जोई ने डिसाइड किया था कि ले लेगा, तो सबसे पहला पॉइंट ये है। फिर Mrs Thompson wishes to keep the child for a day or two longer, ये भी नहीं है। जो Mrs Jones prepare a supper for Maggie, जैसे ही वो मिसेज जो मिसेज जोन्स है उसकी पत्नी सपर के लिए बुलाती है, तो ये दूसरा, दूसरा पॉइंट होगा मेरे समझ से। तो टू फोर का जो कॉम्बिनेशन है वो सी में आता है, इसीलिए वो उसको ले लेती है। अब प्रीशियस बर्डन तो बाद में <coughs> सबसे सॉरी लास्ट में आता है। यहाँ पर आप देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर टेंथ है, इसको भी अच्छे तरह से दे लीजिए। Select the option that shows correct relationship between statement one and two, my greatest Olympic prize. अभी हम लोगों ने क्वेश्चन डिस्कस किया है। लूज लॉन्ग और जेसी ओवेंस के बारे में। Hitler saw the opportunity of 1936 Berlin Olympic to instigate his Aryan racist theory. ये बात एकदम सही है कि हिटलर इसी बात को वो चाहता भी था कि वो अपने थ्योरी को। And a German athlete victory would be beneficial for the Nazi propaganda. Nazi propaganda के लिए भी जर्मन जो थ्योरी थी वो सही होता। टू इज द रीजन, अगर ये हो जाएगा तो वो आर्यन सुप्रीमेसी की थ्योरी को लागू कर देगा। यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट है। इस तरह से हम लोग लॉजिक लगा के असर्शन एंड रीजन को भी इंप्लीमेंट करेंगे। फिर यहाँ पर इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन है कि when the class sang the song about happening या क्या happiness and life and games, his her lips barely move, तो उसका लिप्स कभी भी मूव नहीं करता। Which would be the following words describe Margot mood. अब मार्गोट के मूड को किस तरह से डिस्क्राइब शुरू किया जाता है, तो इसको लेकर क्या है, देखिए यहाँ पर एक बार फिर से बताते हैं। जब पूरा क्लास गाना गा रहा था, खुश था लाइफ को, गेम को लेकर, तो वो कुछ नहीं बोलती है। कौन? मार्गोट। तो मार्गोट का कौन सा मूड था? जॉन्ट्री नहीं था। फिर डोरोलस, हाँ ये डोरोलस हम मान सकते हैं क्योंकि उस वो कई बातों को सोच रही थी, उसके दिमाग में उसकी अपनी अनुभूति, अपने एक्सपीरियंस चल रहे थे। परकी भी नहीं था, वो रिएक्टिव भी नहीं थी, लाइवली भी नहीं थी। तो यहाँ पर मेरे विचार से बी ही सही ऑप्शन होता है। अब इसके बाद है after his experience, question number 11 है विथ डैफोडिल्स। विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा है, द पोएट विलियम वर्ड्सवर्थ है often lies on his couch and feels, और वो लेटा हुआ और क्या फील कर रहा है, पेंसिव थॉट के मुद्रा में तो है ही, गे काफी हैप्पी भी नहीं है, सॉलिट्यूड अकेला भी वो नहीं महसूस कर रहा है, लेकिन वैकेंट उसके दिल में कुछ न कुछ खालीपन है। तो यहाँ पर A and 4 correct options हैं। फिर हम लोग एक पोएम पढ़े, पढ़े हैं 9 गोल्ड मेडल। 9 गोल्ड मेडल से क्वेश्चन है यहाँ पर, जिसको कि हम लोग देखेंगे कि what was the announce the loud speaker before the start of the race of the poem 9 gold medal. David Roth ने पोएम को लिखा है। तो डेविड रॉथ का ये पोएम है जो काफी हद तक स्टूडेंट को उसके इन ऑप्शंस के लिए याद दिलाएगा कि नेशनलिटीज ऑफ द रनर, ये ऐसा कुछ नहीं है। फिर the name of the runner, अब what announce, name of the runner he announce होता है लाउड स्पीकर में। जब भी ओलंपिक देखेंगे, यहाँ पर स्पेशल ओलंपिक के बारे में है, स्पेशल पारा ओलंपिक्स हैं, तो जो फिजिकली चैलेंज होते हैं वो the age of the runner नहीं बोला जाता, जेंडर ऑफ द रनर नहीं बोला जाता, नेशनलिज्म ऑफ द रनर नहीं बोला। तो कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन रहेगा जब हम लोग एरर आउट करेंगे, ऑड मैन आउट करेंगे या करेक्ट को टिक कर देंगे।
फिर अबू बेन एडम का जो पोयम है इसको लेकर हम लोगों ने काफी कुछ सोचने हैं और हमें बताने हैं कि अबू बेन एडम है वो क्या सोचता है। तो यहाँ पर है which of the following word best suited describe Abou Ben Adhem. Abou Ben Adhem क्या था? बोल्ड एंड ब्रास, ना ब्रास कहाँ था, वो दंड थोड़े था। प्रेयरफुल और एंशियस, प्रेयरफुल तो था लेकिन एंशियस नहीं था, वो वरीड नहीं था। हाँ डिवोट, वो काफी समर्पित था और कंपैशनेट, अपने जुनून काम को लेकर काफी जुनूनी था जो अपने मेन के लिए करता था। तो यहाँ पर मैं बी के साथ जाना बहुत अच्छा से चाहूंगा कि ये बी सही आंसर होना चाहिए, क्योंकि इस तरह से है। फिर ड्रीमी नहीं था, केवल ख्वाब बुनने वाला नहीं था। तो यहाँ पर अब और देख लेते हैं कि identify the figure of speech used, youngest among them stumbled and staggered. देखिए यहाँ पर कौन पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है, तो यहाँ पर फिगर ऑफ स्पीच नहीं लिख दिया है क्वेश्चन में, हमको गड़बड़ लगता है। आप पोएटिक डिवाइस की बात कीजिए तो स्टम्बल्ड एंड स्टैगर्ड, एक कॉन्सोनेंट साउंड के साथ एक लाइन में दो वर्ड हो और कुछ दूरी पर हो तो ये इसको कहते हैं एलिट्रेशन। एलिट्रेशन में ये स्टम्बल्ड और staggered, S T S T consonant sound से एक वर्ड की शुरुआत हो रही, फिर दूसरे वर्ड की शुरुआत हो रही, तो हम इसको एलिट्रेशन बता देंगे। फिर यहां पर देखते हैं कि which of the following line contains the same literary device but as an Angelou, Maya Angelou का है द केजेड बर्ड सिंग, तो but a caged bird stands on the grave of dreams. यहाँ पर all the variety, all the charm, all the beauty of the life is made up of light and shadow. Which of the following line contains the same literary device. अब देखिए हम एक बार फिर से पढ़ेंगे literary device. A caged bird stands on the grave of the dream. Caged bird का सारा ड्रीम खत्म हो जाता है। All the variety, all the charm, the beauty of the life is made of light and shadow. उसके जीवन में है। Don't let the cat out wrong, today is Monday, Monday नहीं होगा। Weak men raise the weak children, ये भी गलत है। तो हमको पहला ऑप्शन इसलिए करेक्ट लग रहा है कि इसमें आपको एटलीस्ट वन को सही करने की बात कह रहा है। तो इस तरह से हम लोग कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं, जब कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं लॉजिकली अंडरस्टैंड यानी समझने की बात करते हैं और इसी तरह से हम लोग आगे भी बढ़ते हैं। तो इसको आप देखिए, वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, चैनल को शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब करना याद रखें।